हालो अबरिवेन आज हम इस देखेंगे रोल ओवर टूल और समझेंगे कि रोल ओवर टूल क्या है तो देखते हैं रोल ओवर का मतलक्त क्या है मतलब जो future contract इस expiry को खतम हो रहे थे उनको अगले महिने की expiry में बढ़ा दे तो देखते हैं सबसे पहले expiry एक मतलब November expiry और December expiry और expiry दो मतलब कि हम November expiry के future contract को December या January में आगे बढ़ा रहें फिर है symbol, symbol में है nifty और bank nifty आप यहां पर देख सकते हैं इनको rollover करने का cost कितना है rollover cost percentage में और अभी तक rollover कितना हुआ है लगबद 6% nifty और bank nifty में अभी तक rollover हुआ है स्क्रीन के नीचे साइट देखें तो आप सारे F&O stocks देख सकते हैं उनका rollover करने का cost देख सकते हैं rollover cost percentage में देख सकते हैं और अभी तक किन stocks में कितना rollover हुआ है वो भी देख सकते हैं मतलब इस expiry के कितने future contract अगली expiry में बढ़ा दिये गए हैं आखरी में आप किसी एक stock को search भी कर सकते हैं देखते हैं SDFC bank symbol में देख सकता हूँ SDFC bank इस महिने के future contract को अगले महिने बढ़ाने का rollover cost और अभी तक इसमें कितना rollover हुआ है आखरी में आप इसी प्रकार देख सकते हैं कि एक expiry से दूसरे expiry में कितने future contract rollover हुए है और उनका cost क्या है धन्यवाद झाल